राहूल गांधी जब से नेता प्रतिपक्ष बने हैं तब से लगातार लोगों से जुड़े मुद्दे को संसत के अंदर उठा रहे हैं लोगों से मिल रहे हैं यहां तक कि ज़रुत मंदों के लिए राहूल गांधी ने अपने दफ्तर का दर्वाजा खुला हुआ है जो लोग भी राहूल गांधी से मिलना चाहते हैं वो सीधे राहूल गांधी के ऑफिस में जाकर मिल सकते हैं लेकिन राहुल गांधी का आरोप है कि बहुत से लोगों को संसद के अंदर उनसे मिलने नहीं दिया जा रहा है आपको शायद याद हो अभी हाल ही में किसानों की एक मंडली अपनी समस्याओं को लेकर राहुल गांधी से मिलने संसद में पहुची थी क्योंकि राहुल गांधी नहीं उन्हें बुलाया था लेकिन उन्हें मिलने से रोक दिया गया था जिसके बाद राहुल गांधी ने इसका कड़ा ग्रोध किया था तब जाकर किसानों को राहुल गांधी से मिलने दिया गया ठीक ऐसे ही 8 अगस्ट के दिन मच्छवारों के एक डेलिगेशन और राइट तू फूट डेलिगेशन से भी राहूल गांधी ने मुलाकात की थी लेकिन ये मुलाकात संसद भवन के रिस्टेप्शन एरिया में हो पाई थी जबकि बताया ये जा रहा है कि राहूल गांधी से इनकी मुलाकात संसद के अंदर होनी थी लेकिन आरोप ये है कि उन्हें संसद में जाने क्या पास ही नहीं दिया गया अब कॉंग्रेस ने सवाल पूछ डाला कि क्या संसद में किसान, मच्छवारे और देश के आम लोग नहीं जा सकते हैं आखिर उन्हें हर बार राहूल गांधी से मिलने से क्यों रोका जा रहा है संसद लोकतंतर का मंदिर है यहां देश के मुद्दे को उठाया जाता है यहां दबे कुछलों को आगे बढ़ाने की बात की जाती है यहां किसानों की बात की जाती है यहां गरीबों की बात की जाती है यहां बिरोजगारों के बारे में सोचा जाता है संसद के अंदर रोटी, कपड़ा, मकान के विशे से लेकर देश को आगे बढ़ाने जैसे हर मुद्दे पर बात होती है लेकिन उसी लोकतंत्र के मंदिर संसद में आखिर जरुत मंदों को राहुल गांधी से क्यों नहीं मिलने दिया जा रहा है आखिर उन्हें क्यों रोका जा रहा है? यह एक बड़ा सवाल है वैसे लोगों का कहना है कि मोधी सरकार शायद डरी हुई है क्योंकि राहुल गांधी से लोगों के मिलने की लंबी फहरिस्त है राहुल गांधी सबकी समस्याओं को सुन रहे हैं उसे दूर कर रहे हैं जिससे राहुल गांधी की लोग प्रता लोगों के बीच बढ़ती जा रही है बस इसी से मोधी सरकार डर गई है हलाकि आप को बता दी कि इस मुलाका़ को लेकर नेता प्रतीपक शराहूल गांधी ने कहा हमारा हक बनता है कि हम किसी से भी मिल सकें लेकिन वे रोक देते हैं मचवारों का स्रिलंका का एक मुद्धा है मैंने किसानों के बारे में कहा स्पीकर हाउस ने कहा था कि रोका नहीं जा रहा है लेकिन फिर रोक रहे हैं मेरी जिंदगी अब कुछ ज़्यादा मुश्किल हो गई है पहले लोगों से उधरी मिल लेता था अब उनसे मिलने यहां आना पड़ता है तो इस तरह से आप समझ सकते हैं कि राहुल गांधी ऐसा क्यूं बोल रहे हैं और लोगों को उनसे क्यूं मिलने नहीं दिया जा रहा है वैसे कि आपको भी लगता है कि केंद्र की मोधी सरकार राहुल गांधी की लोक फिरता से डर गई है इसलिए लोगों को उनसे मिलने नहीं दिया जा रहा है कमेंट करके जरूर बताएं और आखिर में हम आपको राहूल गांधी के वीडियो के साथ छोड़ जाते हैं सुनिए उन्होंने स्तंसद के अंदर किस तरह से हर मुद्दे पर अपनी बात रखी है Thank you Speaker Sir for allowing me to speak on the budget 2024 budget 2024 in my last speech I spoke about some concepts, religious concepts Shivji's concept of Ahinsa the fact that the Trishul is placed behind the back and is not held in the hand I spoke about the snake on Shivji's neck and I also said how all religions in our country propose the idea of non-violence and can be encapsulated in the phrase Darumat, Daraumat and I also said that there is an idea beyond the personal the idea of the Abhay Mudra that transmits this notion of Ahinsa and affection and fearlessness to everybody else Speaker Sir, as I said in my speech there is an atmosphere of fear Durkum Hall in Hindustan and that fear has pervaded every aspect of our country my friends are smiling but they are also scared they are scared Sir, I'm talking about my budget sir budget sir you see the problem is in the BJP in the BJP only one man is allowed to dream to be Prime Minister if the Defence Minister decides he wants to be Prime Minister there is a big problem there is fear so this fear has been spread throughout the country and the question I was asking myself was why is this fear spreading so deeply why is it that my friends in the BJP are terrified the ministers are terrified the farmers of India are terrified workers youngsters and I I thought I thought and I thought I thought I thought I thought I thought I thought a question I thought because sir thousands of years in Haryana in Kurukshetra in in one Yuvah and Abhimanyu six people have been Chakraviyu in Mala Mala and six Chakraviyu में फसा कर मारा था सर चक्रवियू के अंदर डर होता है हिंसा होती है और अभिमन्यू को चक्रवियू में फसा कर ट्राप करकर छे लोगों ने मारा मैंने चक्रवियू के बारे में थोड़ी रिसरच की और पता लगा कि चक्रवियू का एक दूसरा नाम होता है पड्मवियू मतलब लोटस फर्मिशन तो जो चक्रवियू होता है स्पीकर सर वो लोटस के शेप में होता है कमल के फूल के शेप में होता है 21 सदी में स्पिकर सर वो भी लोटस की शेप में है सर और उसका चिन प्रधान मंत्री जी अपनी च्छाती पर लगा के चलते सर जो अभी मन्यू के साथ किया गया था जो अभी मन्यू को चक्रवियू में फसाया गया था वो ही हिंदुस्तान के साथ किया गया है हिंदुस्तान के युवाओं के साथ, हिंदुस्तान के किसानों के साथ, हमारी माताओं भेनों के साथ, स्मॉल बिजनिस के साथ, मीडियम साइज बिजनिस के साथ. सर अभिमन्यू को छे लोगों ने मारा था, उनके नाम दुरोनचारिय, करना, खृपचारिय, खृतवर्मा, अश्वतामा और शकुनी, सर आज भी चक्रिव्यू के बीच में छे लोग हैं, कि ह्यां, सर चक्रिव्यू के बिल्कुल सेंटर में हजारों लोग होते हैं, उसके बिल्कुल सेंटर में छे लोग कंट्रोल करते हैं,огiad से उस सिफ आप सवेधानिक पदपर हैं आपके कई मानने सदेशों ने यहां पर मुझे लिख लिख कर दिया है कि जो मानने सदेश्य सदेश्य का सदेश्य नहीं है उसका नाम नहीं आपने लिख के दिया लुड़त रखक्षाइब में करता है यह तो अपिक्षा करना से तो कि वो सदन की निम प्रयादा और मर्यादा को बन forcément करता हूं आप चाहें नहीं करें मैं अपिक्षा करता हूं सर्ट्चत मैं अगर आप चाहते हैं प्लीज मैंने चाहता सदन के नियम प्रक्रयाओं से सदन चलता नो तरह नहीं नहीं मानने सदेश नहीं नहीं पने तरह आप मत शुटिये सब प्लेज है याप समझायी उग भाजा है, आभीकर सरब, Speaker Sir, the Chakraview that has captured India, has three forces behind it. First is the idea of monopoly capital, that two people should be allowed to own the entire Indian wealth. So, one element of the Chakraviyu is coming from the concentration of financial power. The second element, sir, मैं बजट को एक्स्टेंट कर रहा हुँ, sir. मैं आरहा हुँ, मैं आरहा हुँ, sir. So, one element is financial power. The second element is the institutions, the agencies, CBI, ED, Income Tax Department of this nation. And the third is the political executive. It's because, sir, these three together are at the heart of the Chakraviyu. And they have devastated this country. It's because of my expectation was that this budget would weaken the power of this Chakraviyu. That this budget would help the farmers of this country, would help the youth of this country, would help the laborers, the small businesses of this country. But what I have seen is that this budget, the sole aim of this budget, इसकी जो नियत है, it is to strengthen this framework. The framework of big business, monopoly business, the framework of a political monopoly that destroys the democratic structure, and finally, the framework of what one can call the deep state or the agencies. And the result of this has been...